जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। मैं Narayan bhakti Shipra स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल पर। जय श्री कृष्णा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कार्तिक का महीना चल रहा है और हम सभी कार्तिक नहा रहे हैं और उसमें ये जानने को, देखने को, सुनने को मिल रहा है कि कार्तिक के महीने में आंवले से नारायण की पूजा की जाती है। तथा कार्तिक के महीने में आंवले के दीप दान करने का बहुत ही ज़्यादा मुख्य कारण होता है कि हमें लक्ष्मी चाहिए। आंवले के वृक्ष के नीचे दीप लगाने से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। तथा आंवले के दीपक हम कैसे बनाएंगे तो इस वीडियो को आप देखिएगा, छोटी सी वीडियो है। और नारायण को आप चढ़ाइएगा, दीप दिखाइएगा। ये आंवले की दीप हमें नवमी को, कार्तिक के महीने में नवमी को अथवा आप डेली भी एक जला सकते हैं। तथा इसे नवमी, एकादशी, दशमी और कार्तिक पूर्णिमा, कार्तिक के महीने में भी किसी दिन जला सकती हैं। तो खासकर आंवला नवमी के दिन इस आंवले के दीपदान करिए और अपने घर में सुख का अनुभव करिए। तो आइए चलते हैं, देखते हैं किस तरीके से हमें दीपक बनाना होता है। और बहुत ही शुभ, ये साउथ में हर कोई जलाता है क्योंकि वहाँ पर नारायण की विशेष कर कर ज़्यादा पूजा होती है। तो नारायण की जहाँ पूजा होती है वो नारायण की प्रिय चीज़ तुलसी माला भी वहाँ पे बहुत ही सुंदर सुंदर देखने को मिलती है। और इस तरीके से आंवले की दीपक भी। तो आइए जानते हैं कि क्या इसको हम कहाँ कहाँ जला सकते हैं। तो हम इस आंवले के दीपक को हम शिव को भी दे सकते हैं, नारायण को भी आगे दिखा सकते हैं, राम जी को भी दिखा सकते हैं, तुलसी माता के पास भी रख सकते हैं। तो हम शाम को ये पांच दीपक जलाएंगे। अभी हम आपको एक दीपक में वीडियो आपको दिखाया है जैसे हमने बनाया है। तो मंदिर में आज नवमी तिथि है तो नवमी के ऊपर मैंने ये आज ये वीडियो बना दी है और आप ये देख रहे हैं। तो इस दीपक को देखिए आप किस तरीके से बनाए जाते हैं और इसके विस्तार रूप से भी आप जानिएगा कि और क्या-क्या और कब-कब इसका क्या-क्या कारण होता है। तो आंवले के दीप के लिए आप पांच आंवला भी ले सकते हैं, ग्यारह नौ ऐसे करके भी आप ले सकती हैं। तो मैंने आंवले को ले लिया और साफ़ कर कर इसको सुखा लिया है, मतलब कपड़े से पोंछ लीजिए। तो इस तरीके से आंवले हमने लेकर, और आप एक बार चेक भी कर लीजिएगा कि आंवले कटे फटे ना हो और जो सुंदर दिखाई दे। भगवान को सुंदर चीज़ चढ़ाने से हमारी जो नेक्स्ट जन्म होते हैं या हमारे घर में बालक जो आते हैं वो सुंदर सुंदर आते हैं या हमें सुंदर फल की प्राप्ति होती है। तो इस तरीके से हमने सभी आंवले को धोकर और पोंछ लिया क्योंकि हमें प-, पांच ही आंवले का दीप बनाना था। पांच आंवला का दीप बनाने के लिए अभी दिख रहा है कि आपको कैसे ये बैलेंस देखना चाहिए कि पहले कि कैसे हमारा दीपक लुढ़के नहीं, क्योंकि राउंड शेप में है। तो इस तरीके से आप शेप कर कैसे देख लें कि आप कैसे वो बैठ रहा है। और सबसे अच्छी मैंने चाकू वगैरह सबसे भी देखा, उस सबसे भी बढ़िया है आप एक पिलर ले लीजिए जो जिसे आलू छीलते हैं। इस तरीके से आप बीच से निकालिएगा तो बहुत ही अच्छा एक जो गोल वाला बत्ती होता है उसको रखने के लायक जगह बन जाता है। और अच्छी तरीके से मतलब दस मिनट तक तो दीप इसमें जल जाता है। तो इस तरीके से आप सभी आंवला आंवला को बीच में से होल कर लीजिए। इसमें बीज नीचे रहेगा ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि इसको आप ऊपर ऊपर से पिलर से कीजिएगा तो इस तरीके से आपका होल भी बन जाएगा। तो अब इस तरीके से आप सभी आंवला आंवला को आप दीप बनाने के लिए आप इसको होल कर लीजिए। देखिए कितना सुंदर ये होल बन गया। आराम से इसमें एक आपकी बाती आ जाएगी जो कि दस मिनट तक जलेगी। इसमें हमको घी की बाती जलानी होगी अथवा आप तिल का भी तेल का जला सकते हैं, जैसी शक्ति वैसी भक्ति, लेकिन घी नहीं तो तेल का तो जलाएं ज़रूर, क्योंकि लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए, क्योंकि आंवला का जो भी हम पूजा करते हैं उसमें हम इसी का पूजा करते हैं। इस तरीके से आपको एक प्लेट में स्वास्तिक बना लेना होता है, क्योंकि आंवला का जो भी हम दीप जलाते हैं उसका एक नियम होता है। आप और भी वीडियो देखिएगा तो, क्योंकि ये साउथ की दीप है, लेकिन भगवान तो नारायण सभी के लिए हैं। और कार्तिक महात्म जो पुस्तक पढ़ रहा हो तो तीसरे अध्याय में उसमें सुनने को मिला था कि हम कार्तिक में इस तरीके से भगवान को आंवले से पूजा करते हैं और लक्ष्मी माता को मधुमालती से। तो इस कार्तिक के महीने में आप आंवला का मीठा भी बनाकर चढ़ाइए, फूल भी चढ़ाइए, फल भी चढ़ाइए। तो इस तरीके से आप स्वास्तिक बनाकर पांचों हिस्से पे आप आंवले का दीप आप लगा दीजिए और साइड में आप उसको एक लंबी खड़ी लाइन जो खींचा जाता है उसको भी, क्योंकि हमारे पास हमारे पास जो अस्थाई लक्ष्मी होती है वो खड़ी डंडी के वजह से ही होती है। जब ये स्वास्तिक बनाए तो साइड में हमें इस तरीके से खड़ा कर लेना चाहिए और चारों तरफ प्लेट में आप अपनी शुभता डाल दीजिए, क्योंकि चंदन वगैरह डाल दीजिए, आपकी आरती की थाली भी अच्छी लगेगी। इस तरीके से आप कर लीजिए। इसके ऊपर आप फूल, चावल, रोली, इस तरीके से आरती की पूजा कर लीजिए। और सभी दीपों को में आप थोड़ा थोड़ा इसमें तिल डाल दीजिए, क्योंकि तिल डालने से भी मतलब दीपक कोई भी खाली नहीं जलाना चाहिए, चाहे मिट्टी का दीपक जला रहे हो, आटे का जला रहे हो, तो दीपक में कुछ ना कुछ चावल के दाना, तो जैसे अगर एकादशी पर आप जला रहे हो तो चावल का ना डालिए उस पर कि हमने ये नवमी के लिए तैयार किया है तो हमने तो चावल डाल दिया है। लेकिन आप एकादशी पे अगर आप जला रहे हैं तो आप उसमें काला तिल, सफ़ेद तिल, जो भी तिल है आपके पास उसको आप डाल दीजिए। तो इस तरीके से देखिए हमारी ये घी की बाती है, तो इन सभी दीपकों में मैंने एक एक करके सारे में हमने लगा दिया। अब इस दीपक को आप शाम के समय जब दीप प्रज्वलित करें तो उस टाइम आप इसको जलाएं और पांच दीपक जो है तो एक अपने मंदिर में रखें, दूसरी आप तुलसी जी के पास रख दें, तीसरा आप शंकर भगवान के मंदिर जाते हैं कार्तिक के महीने में तो वहाँ पर भी ले जाएं। इस तरीके से कर कर आप पांच दीपक एक घर के मुख द्वार पर रखें और एक दीपक है जो आकाश के निमित्त आपको रखना चाहिए तथा एक दीपदान गंगा जी के नाम पर आप दीप में प्रज्वलित करें। जैसे एक परात में पानी भर ले, कटोरी रखकर उसके ऊपर ये दीप डाल दें। इस तरीके से आप पांच दीप दान करें। तो कार्तिक में आप किसी दिन भी कर सकते हैं और नवमी, एकादशी, पूर्णिमा, वैकुंठ चतुर्दशी उस दिन भी कर सकते हैं, लेकिन आंवला नवमी का विशेष प्रमुख होता है। तो इस तरीके से आप कर सकती हैं। तो हमने तो आप कार्तिक में किसी भी नवमी पे आप ये उपाय कर सकता है। उपाय क्या, ये पूजा है। तो हमने आज ये कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की ये है नवमी है, तो हमने आज ही ये दीपक ये तैयार किया है और हम सोचा कि अब अभी बहुत सारे त्यौहार बाकी हैं तो आप लोग भी इस त्यौहार का लाभ उठाएं। आप ऐसे आंवले का दीपक जलाएं और घर में लक्ष्मी की प्राप्ति हो। तो आशा करते हैं कि आपको आंवले का दीप बनाना सीखा तो बहुत अच्छा लगा होगा और अपना अनुभव शेयर कीजिएगा कि कैसा आपको अनुभव मिला एक साल के बाद कि इस दीप से आपके घर में लक्ष्मी आई कि नहीं। फिर मिलते हैं एक नए विषय के साथ, अब तक दे विदा मुझे। मैं शिप्रा, जय श्री कृष्णा।